Hello students, PC study point के p block elements में एक बार फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत है। और आज अपन स्टार्ट करने वाले हैं ग्रुप नंबर 17, 17वें वर्ग में हैलोजन से स्टार्ट करने वाले हैं। और हैलोजन्स में सबसे पहले अपन जो यौगिक पढ़ने वाले हैं वो है क्लोरीन Cl2। तो सबसे पहले अपन क्लोरीन के बारे में पढ़ लेते हैं, क्लोरीन को बनाने की विधियां, क्लोरीन का विरचन। स्टार्ट करने से पहले अभी मैं आपको बता देता हूं, अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब कीजिए और अपने दोस्तों को, फ्रेंड्स को शेयर करके उनसे भी ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करके अपने को ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट कीजिए। आपका जितना ज़्यादा सपोर्ट मिलेगा आपके लिए हम आगे उतने ही बढ़िया, उतने ही बेहतर और उतने ही बेहतरीन क्वालिटी के वीडियोज लेकर के आएंगे। तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। क्लोरीन बनाने की विधियां। सबसे पहले MnO2 के साथ HCl की रिएक्शन देखो, सीधी सी रिएक्शन है। यहाँ से आपको निकालने हैं H2, तो मैं HCl के ले लेता हूँ 4 मॉलिक्यूल्स, तो ये 2 H2O निकल जाएंगे, ये 2 H2O निकालना है। उसके बाद में बचे हुए 4 क्लोरीन, 4 में से 2 क्लोरीन जुड़ेंगे मैंगनीज के साथ तो बनेगा MnCl2, और बाकी के 2 क्लोरीन बनाएंगे Cl2 gas. ये क्लोरीन का निर्माण हो गया। दूसरा मेथड है KMnO4 के HCl के साथ रिएक्शन, आपको सेम ही करवानी है। यहां से आप निकालेंगे H2O, तो ये मैं 8 HCl ले लेता हूं, इनकी सहायता से आप यहां से 4 H2O निकाल दीजिए। 4 HCl निकलने के बाद में जो 8 क्लोरीन बच गए उनमें से एक क्लोरीन जुड़ेगा पोटेशियम के साथ, potassium chloride. Same to same ऐसे 2 जुड़ेंगे मैंगनीज के साथ, मैंगनीज क्लोराइड। बाकी के 5 बनाएंगे chlorine gas plus Cl2 gas. इस तरह से क्लोरीन गैस का निर्माण कर सकते हैं। तीसरा बनाने का प्रोसीजर है ऑक्सीजन के HCl के साथ रिएक्शन। ये भी आपको ठीक सेम ही करवाना है। यहां से आपको H2O निकालने हैं, बच गए 2 क्लोरीन के अणु। इस विधि का नाम होता है डिकॉन प्रक्रम। और एक बनाने का जो प्रोसीजर है वो है नेल्सन प्रक्रम, नेल्सन सेल। कक्षा 11 में आपने पढ़ा था ये नेल्सन सेल, जो NaCl होता है इसका जलीय विलयन, इसका अपन ने विद्युत अपघटन किया था। इसका जब विद्युत अपघटन करते हैं तो एनोड पर देखो क्या रिएक्शन होती है, केवल अपने को एनोड के रिएक्शन की जरूरत पड़ेगी। एनोड पर किसकी रिएक्शन होगी? Cl- की। एनोड पर ऋणायनों का ऑक्सीकरण होता है, तो Cl- का ऑक्सीकरण होगा एनोड पर, और Cl है वो एक इलेक्ट्रॉन का त्याग कर देगा। 2 Cl- होंगे तो 2 इलेक्ट्रॉन का त्याग करके Cl2 gas का निर्माण करते हैं। तो जो नेल्सन सेल होता है उसमें भी एनोड पर Cl- आयनों के ऑक्सीकरण से क्लोरीन का निर्माण होता है। यह है क्लोरीन के विरचन की सीधी सीधी 4 विधियां।
नेक्स्ट देखते हैं इसके गुण। क्लोरीन एक गैस होती है जो हरे और पीले रंग की गैस होती है, बहुत ही तीखी गंध आती है और दम घोटू गैस, यानी श्वसन के साथ अगर आप ज्यादा देर तक इसको लेते हैं तो दम घुटने लगता है। वायु से लगभग 2.5 गुना ज्यादा भारी होती है, जल में विलय होती है और इसका जो जलीय विलयन होता है उसको क्लोरीन जल के नाम से जाना जाता है। क्लोरीन का जलीय विलयन क्लोरीन जल, और इसको सरलतापूर्वक संपीड़ित करके आप द्रवित कर सकते हैं। जैसे अमोनिया, SO2 gas, इनको आपने द्रवित किया था, ठीक उसी प्रकार से क्लोरीन को भी सरलतापूर्वक द्रवित किया जा सकता है। अब इसकी करवाते हैं अपन केमिकल रिएक्शन। तो रिएक्शन सबसे पहले अपन इसकी धातुओं और अधातुओं के साथ में करवा लेते हैं। जैसे सोडियम के साथ करवा ली, एल्यूमिनियम के साथ, धातुओं के साथ करवा रहा हूं मैं, टिन धातु के साथ करवा ली, तो धातुओं के क्लोराइड बन जाएंगे NaCl, हो गया ना रिएक्शन। एल्यूमिनियम के साथ एल्यूमिनियम का क्लोराइड, संयोजकता के अकॉर्डिंग जोड़ देना आप, AlCl3। Tin के साथ, टिन की संयोजकता 2 होती है तो SnCl2 stannous chloride, एक SnCl4 भी बनता है स्टेनिक क्लोराइड। अधातुओं के साथ करवा सकते हैं आप, जैसे फास्फोरस के साथ हमने पहले भी करवाई है, PCl3 PCl5 दोनों बनते हैं फास्फोरस के साथ में। ये लीजिए, सल्फर के साथ करवाएंगे तो सल्फर के साथ सल्फर का क्लोराइड बनेगा S2Cl2, इस तरह से सल्फर का क्लोराइड बन जाएगा। ये धातुओं के साथ और अधातुओं के साथ क्लोरीन की रिएक्शन, एकदम सीधी सी नॉर्मल इजी सी रिएक्शन है। पहली रिएक्शन हो गई। दूसरी रिएक्शन, जो क्लोरीन है इसकी हाइड्रोजन के साथ विशेष बंधुता होती है, मतलब क्लोरीन के हाइड्रोजन के साथ विशेष लगाव होता है क्लोरीन का, यानी क्लोरीन को जहां कहीं भी हाइड्रोजन दिखेगा ना तो वहां से हाइड्रोजन को जरूर निकालेगा ये। जैसे मैं H2S की विक्रिया करवा दूं क्लोरीन के साथ, तो H2S के जो हाइड्रोजन है उनको क्लोरीन निकाल लेगा, 2 हाइड्रोजन और 2 chlorine, 2HCl plus sulphur, sulphur के दोनों हाइड्रोजन का निष्कासन हो गया। या फिर कोई हाइड्रोकार्बन हो सकता है, जैसे C10H16, सारे के सारे हाइड्रोजन निकाल लेगा यहां से, 16 हाइड्रोजन है तो 16 क्लोरीन यहाँ के सारे हाइड्रोजन निकाल करके 16 HCl बचाएंगे, अपने पास में बनेगा केवल बचेगा 10C, 10 molecules carbon के बच जाएंगे। ये क्लोरीन का होता है हाइड्रोजन के साथ में विशेष बंधुता होती है, विशेष लगाव होता है, उसका परिणाम होता है। थर्ड रिएक्शन अपन इसकी पढ़ते हैं अमोनिया के साथ, और फिर पढ़ेंगे सोडियम हाइड्रोक्साइड के साथ, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड के साथ। ये तीनों रिएक्शन बहुत ही महत्वपूर्ण है क्लोरीन के लिए। थर्ड रिएक्शन मैं करवाता हूं, देखो अमोनिया के साथ में। अमोनिया के साथ क्लोरीन की रिएक्शन होती है दो प्रकार की।
दो प्रकार की कैसे कैसे, एक बार अपन अमोनिया की मात्रा ज्यादा लेंगे, क्लोरीन की मात्रा कम लेंगे और दोनों के बीच रिएक्शन कराएंगे। दूसरी बार अपन क्लोरीन की मात्रा ज्यादा लेंगे, अमोनिया की मात्रा कम लेंगे, फिर रिएक्शन कराएंगे। तो फर्स्ट रिएक्शन में मैं अमोनिया की मात्रा ज्यादा ले लेता हूं, यानी अमोनिया के आप जितने चाहें उतने मॉलिक्यूल्स काम में ले सकते हैं। क्लोरीन की मात्रा अपने पास में है कम। सबसे पहले देखिए क्लोरीन क्या करेगा। अभी जो रिएक्शन पढ़ी आपने कि क्लोरीन की विशेष बंधुता होती है हाइड्रोजन के साथ, तो क्लोरीन यहां पर जो हाइड्रोजन है इन पर अटैक करके यहां से हाइड्रोजनों को निकालेगा। इसकी रिएक्शन करा दीजिए NH3 के साथ। तो 6 हाइड्रोजन को निकालने के लिए ये 3Cl2 ले लेता हूं। तो देखो क्या बनेंगे, 6 क्लोरीन और 6 हाइड्रोजन, 6HCl plus बचा क्या, 2 नाइट्रोजन यानी N2 gas. ये प्रोडक्ट बनते हैं। ये बनते हैं नॉर्मली जब रिएक्शन होती है तब, लेकिन अपने को नॉर्मल रिएक्शन नहीं करवानी। एक बार अमोनिया ज्यादा लेंगे, एक बार क्लोरीन ज्यादा, और इस समय अपने पास में अमोनिया ज्यादा है तो अमोनिया के अपने पास में और भी मॉलिक्यूल्स बचे हुए हैं, उनके साथ और भी आप रिएक्शन करा सकते हो। तो देखो यहां पर जो HCl बना है ना, इसकी रिएक्शन अब NH3 के साथ हो जाएगी। HCl अम्ल और NH3 में पढ़ा था अपन ने NH3 क्षार के साथ रिएक्शन, तो 6 अणु NH3 के, 6 HCl के, और ये रिएक्शन करके क्या बना लेंगे, NH4Cl। ये देखिए अमोनिया के खूब अणु ले लिए अपने, 6 और 2 8, 8 मॉलिक्यूल्स लिए। ये होती है रिएक्शन, यानी अपने पास में बन गया अमोनियम क्लोराइड और नाइट्रोजन गैस। अमोनियम क्लोराइड और नाइट्रोजन गैस। अमोनियम क्लोराइड संतुलित कर लीजिएगा 6 मॉलिक्यूल, क्लोरीन के अपन ने लिए हैं 3 मॉलिक्यूल, अमोनिया के ले लिए 6 + 2 8 मॉलिक्यूल्स। ये रिएक्शन होती है अमोनिया के आधिक्य में। यहां पर अपने पास में अमोनिया का आधिक्य, समझ गए। दूसरी रिएक्शन में मैं लेऊंगा क्लोरीन का आधिक्य, NH3 plus Cl2। इस बार अपने पास में आधिक्य किसका होगा, क्लोरीन का। यहां पर क्लोरीन खूब है, तो पहले तो नॉर्मल रिएक्शन करा देते हैं। यहाँ के जो क्लोरीन है वो हाइड्रोजन को निकाल लेंगे, हाइड्रोजन को निकालेंगे तो ये बनेगा HCl plus ये वाले क्लोरीन हाइड्रोजन को निकालने के पश्चात क्लोरीन आपके पास में खूब है और बचा हुआ है, तो बचे हुए क्लोरीन इस नाइट्रोजन के आपने जो 3 हाइड्रोजन निकाल करके, ये 3 हाइड्रोजन निकाल करके 3 संयोजकता खाली किए, इन तीनों संयोजकताओं पर भी बचा हुआ कौन जुड़ जाएगा, क्लोरीन। क्योंकि क्लोरीन की इस बार कमी तो है नहीं, अधिक है, तो यहां पर भी क्लोरीन जुड़ेंगे। अर्थात रिएक्शन इस प्रकार से होगी कि क्लोरीन यहां से हाइड्रोजन को निकालेगा, एक क्लोरीन हाइड्रोजन को निकाल करके हाइड्रोजन के साथ जुड़ेगा और दूसरा क्लोरीन हाइड्रोजन के साथ जुड़ेगा, यानी NH3 से बन जाएगा NCl3। ये रिएक्शन होगी।
क्लोरीन के आधिक्य में ये रिएक्शन होती है। नाइट्रोजन ट्राइक्लोराइड ये विस्फोटक प्रकृति का होता है। विस्फोटक इसलिए होता है क्योंकि नाइट्रोजन की साइज तो होती है छोटी और क्लोरीन की साइज होती है नाइट्रोजन की तुलना में बड़ी। तो नाइट्रोजन के चारों तरफ आप 3 क्लोरीन इस तरह से ऐड करोगे तो क्लोरीन के बीच में देखिए दूरी स्पेस कम रहेगा, पास पास आ जाएंगे, क्योंकि नाइट्रोजन की साइज छोटी है और क्लोरीन की साइज बड़ी है। तो इनके बीच में स्ट्रॉन्गली रिपल्सन यानी बहुत ही प्रबल प्रतिकर्षण लगता है और ये टूटकर वापस अलग अलग होना चाहते हैं। इसलिए जो NCl3 बना है ये विस्फोटक प्रकृति का होता है। चलिए ये थर्ड रिएक्शन हो गई अमोनिया के साथ। फोर्थ रिएक्शन मैं करवाता हूं सोडियम हाइड्रोक्साइड के साथ, NaOH के साथ। NaOH के साथ भी अपने को दो प्रकार से रिएक्शन करवानी है, NaOH plus Cl2। पहले मैं करवाता हूं ठंडे और तनु H के साथ, तनु NaOH के साथ। ये ठंडा और तनु NaOH है, इसकी क्लोरीन के साथ रिएक्शन कराते हैं। देखो रिएक्शन होगी कैसे, आपको करना क्या है, NaOH देखो होता है क्षारीय प्रकृति का, और क्लोरीन का जो जलीय विलयन है, अभी अपन भौतिक गुणों में तो अपन ने पढ़ लिया कि क्लोरीन जल में विलय होता है और इसके जलीय विलयन को क्लोरीन जल कहते हैं। रासायनिक गुणों में अपन अभी क्लोरीन को जल में घोलेंगे और क्लोरीन को जल में घोलने से HCl अम्ल बनता है, अर्थात क्लोरीन अम्लीय प्रकृति का है और यह है क्षारीय। तो अम्ल और क्षार के रिएक्शन से बनेगा लवण और जल। तो यहां पर आपको करना क्या है, जल निकाल दीजिए, ये जैसे NaOH और क्लोरीन, H2O निकाल दीजिए आप। तो H2O निकालने के लिए मैंने NaOH के दोनों लिए, इसमें से ये H2O निकाल दिया, 2 NaOH लिए मैंने, H2O plus, अब ये जो दोनों क्लोरीन है Cl2, एक क्लोरीन इधर इसके अणु के साथ में जुड़ जाएगा और एक अणु एक क्लोरीन इसके साथ में, तो ये तो बन जाएगा NaOCl और ये बन जाएगा NaCl, यानी एक तो सोडियम क्लोराइड और एक NaOCl, यानी सोडियम हाइपोक्लोराइड, ये बन गया है सोडियम हाइपोक्लोराइड। इस तरह की रिएक्शन होती है ठंडे और तनु NaOH की। सेकेंड अपन करवाएंगे सांद्र प्लस गर्म NaOH लेंगे, NaOH plus Cl। Reaction ठीक इसी प्रकार से होगी, बस थोड़ा सा चेंज करेंगे अपन। तनु और सांद्र का क्या मतलब होता है, तनु यानी NaOH की सांद्रता कम है और सांद्र यानी NaOH की सांद्रता ज्यादा है, तो इसमें NaOH की सांद्रता ज्यादा होगी। तो आप एक काम कीजिए, इसकी सांद्रता को ज्यादा करने के लिए ये वाली जो रिएक्शन है इसको 3 से गुणा कर दीजिए, यानी 6 NaOH plus 3Cl2, 3H2O, 3 NaCl और 3 NaOCl, ये 3 से मल्टीपल कर दिया मैंने। तनु में NaOH की मात्रा कम थी और सांद्र में NaOH की मात्रा हो गई ज्यादा। अब देखिए यहां पर सोडियम क्लोराइड के 3, यहां एक बना था तो 3 गुणा बढ़ गए, 3 सोडियम क्लोराइड, 3 सोडियम हाइपोक्लोराइड।
अब देखिए चेंज ये होगा, जो सोडियम हाइपोक्लोराइड के 3 मॉलिक्यूल हैं, सोडियम हाइपोक्लोराइड का स्थायित्व कम होता है, ये थोड़ा कम स्टेबल है, सोडियम क्लोराइड ज्यादा स्टेबल है। और सोडियम हाइपोक्लोराइड स्थायी होने के लिए क्या चाहता है कि उसके बीच का जो ऑक्सीजन है उसका वो त्याग कर दे, तो NaCl stable हो जाएगा। तो ये तीनों मॉलिक्यूल्स आपस में कॉम्प्रोमाइज करेंगे और इनमें से 2 मॉलिक्यूल ऑक्सीजन का त्याग कर देंगे और ये दोनों ऑक्सीजन जो तीसरा मॉलिक्यूल है वो एक्सेप्ट कर लेगा, ताकि दो जो मॉलिक्यूल है वो स्टेबल हो जाए और केवल एक ही अनस्टेबल रहे। तो यहां पर आपके पास में जो 3 NaOCl बना है उनका देखो क्या हो गया, दो तो कन्वर्ट हो गए NaCl में, यानी 3 और 2 5 NaCl हो गए, और एक का क्या हुआ NaOCl में 2 ऑक्सीजन और जुड़ गए, यानी ये बन गया NaClO3, ये बन गया। और इसका क्या नाम होता है ClO3। ये ऑक्सीजन में आया था, एक दिन बताया भी था मैंने आपको। ClO3 minus, इस ऋणायन का नाम होता है क्लोरेट। तो ये अपने पास में बन गया है सोडियम क्लोरेट। तो देखिए ठंडे और तनु NaOH में बनता है सोडियम हाइपोक्लोराइड और गर्म और सांद्र में बनता है सोडियम क्लोरेट। ये दोनों में डिफरेंट। नेक्स्ट रिएक्शन करवाते हैं कैल्शियम हाइड्रोक्साइड के साथ में, वो भी आपको ठीक है सेम ऐसे ही करानी है। ये कैल्शियम हाइड्रोक्साइड सेम ही रिएक्शन करानी है ऐसे के ऐसे। 2CaOH की होल ट्वाइस, देखो CaOH की होल ट्वाइस, इसके लिए मैंने दो मॉलिक्यूल्स। अभी आपने क्या किया था, दो NaOH लेकर के उनमें से H2O निकाले थे, एक NaOH में से H plus और एक में से OH माइनस, तो वही मैं करूंगा। मैंने भी दो अणु ले लिए, एक में से मैं निकाल रहा हूं H plus, तो इसके मैंने निकाल दिए दोनों H plus, और एक में से मैं निकालता हूं OH माइनस, ठीक है। तो ये रिएक्शन हो गई और दो क्या निकल गए H2। भाई NaOH में अपन ने ऐसे ही किया था, ये NaOH NaOH, तो एक में से H plus निकाला था, एक में Cl minus, नहीं सॉरी OH माइनस, और फिर यहां पर क्लोरीन जोड़ दिया था, एक यहां जोड़ दिया और एक यहां जोड़ दिया। वही प्रोसीजर यहां लगाओ, जहां से HCl H plus निकाले वहां पर क्लोरीन जोड़ो, जहां से OH माइनस निकाले वहां पर क्लोरीन जोड़ो, ये रिएक्शन हो गई। तो ये तो बन गया अपने पास में CaOCl की होल ट्वाइस, CaOCl का होल ट्वाइस कैल्शियम हाइपोक्लोराइड, और ये बन गया CaCl2 calcium chloride. ये रिएक्शन होती है कैल्शियम हाइड्रोक्साइड के साथ। संतुलित कर लीजिए, Cl2 के दो मॉलिक्यूल्स ले लीजिए। इसमें अपने पास में ये जो बना है ये होता है ब्लीचिंग पाउडर यानी विरंजक चूर्ण। विरंजक चूर्ण जो आपके सामने लिखा हुआ है ये विरंजक चूर्ण का फॉर्मूला होता है।
ये सभी कैल्शियम क्लोराइड, कैल्शियम हाइपोक्लोराइड, ये वाला, ये वाला और ये कैल्शियम हाइड्रोक्साइड, इन तीनों कंपाउंड्स का, इन तीनों यौगिकों का जो मिक्सचर होता है, जो मिश्रण होता है, उसी को बोलते हैं विरंजक चूर्ण। कैल्शियम हाइड्रोक्साइड, कैल्शियम हाइपोक्लोराइड और कैल्शियम क्लोराइड। तो ये विरंजक चूर्ण का रासायनिक संगठन हो गया, ये वाला, ये वाला और ये वाला। ये तीन कंपाउंड्स को जब आप मिक्सअप करेंगे तो किसका निर्माण होगा? विरंजक चूर्ण का निर्माण। तो ये इसकी रिएक्शन हो गई कैल्शियम हाइड्रोक्साइड के साथ। नेक्स्ट रिएक्शन देखते हैं अपन इसकी ऑक्सीकरण। क्लोरीन एक प्रबल ऑक्सीकारक भी होता है, ये अपन ने पहले के वीडियोज में भी देखा है, एक बार ये अपन ने पढ़ा था पीछे के बैक वीडियोज में कि हैलोजन्स प्रबल ऑक्सीकारक होते हैं। जितने भी हैलोजन होते हैं सारे प्रबल ऑक्सीकारक होते हैं। क्यों होते हैं ये भी पढ़ा था अपन ने, क्योंकि जो हैलोजन्स होते हैं उनकी विद्युत ऋणता ज्यादा होती है, हैलोजन परमाणुओं की विद्युत ऋणता ज्यादा होती है। तो क्लोरीन भी एक हैलोजन है, तो ज्यादा विद्युत ऋणता के कारण जो क्लोरीन है वो भी एक प्रबल ऑक्सीकारक है और धातुओं और अधातुओं का ऑक्सीकरण करेगा। तो चलिए कुछ धातुओं अधातुओं का ऑक्सीकरण करवा देते हैं। एक तो फेरस सल्फेट का करते हैं। फेरस सल्फेट यानी Fe+2 अवस्था में इसको सल्फ्यूरिक अम्ल में घोल करके और क्लोरीन के साथ रिएक्शन करवाते हैं, देखते हैं क्या ऑक्सीकरण होता है। क्लोरीन धातु या अधातु का ऑक्सीकरण करके स्वयं HCl में अपचयित होता है। खुद किस में अपचयित हो जाएगा? HCl। तो देखिए फेरस Fe+2 धातु है, इसका ऑक्सीकरण कर देगा ये, और Fe+2 को ये ऑक्सीकृत कर देगा Fe+3 में। तो Fe+3 में ऑक्सीकरण करने के बाद में इसके सल्फेट का देखो क्या सूत्र होगा। यहां तो था Fe+2 और SO4-2, तो दोनों को जोड़ दिया तो FeSO4 सूत्र बना। अभी क्लोरीन ने क्या किया, Fe+2 को चेंज कर दिया Fe+3 में। तो अब इसका SO4 के साथ में देखो क्या सूत्र बनेगा, Fe2SO4 की होल थ्राइस। ये धनायन 2 लेंगे अपन और ऋणायन लेंगे 3, तो अपने पास में बन गया Fe2SO4 का होल थ्राइस। Fe का ऑक्सीडेशन हो गया, क्लोरीन का करवाना है रिडक्शन, क्लोरीन का अपचयन होगा किसमें, HCl में, प्लस HCl। ये रिएक्शन लीजिए कंप्लीट। रिएक्शन को संतुलित करके लिख लीजिए। इधर 2 Fe है तो इधर भी 2 ले लीजिए, इधर 2 क्लोरीन है तो इधर भी 2 क्लोरीन। कंप्लीट रिएक्शन संतुलित हो गई, आप चेक कर सकते हैं इसको। Fe का ऑक्सीडेशन हो गया, क्लोरीन का अपचयन हो गया।
सोडियम सल्फाइड का ऑक्सीकरण करवाते हैं, देखो क्लोरीन के साथ जल में घोल देते हैं तो किस तरह से ऑक्सीकरण करवाता है। देखो ये वाली रिएक्शन हुई है ठीक वैसे ये करानी है। इस रिएक्शन में देखो सीधा सीधा मैं आपको बताऊं क्या हुआ है, ये दोनों हाइड्रोजन और ये दोनों क्लोरीन, इन दोनों ने मिलकर के बना लिया HCl और बचा हुआ SO4 मैंने इधर जोड़ दिया, 2 SO4 से 3 SO4 कर दी। वही रिएक्शन आपको यहां पर करानी है, ये दोनों हाइड्रोजन और ये दोनों क्लोरीन, 2 HCl, बचा क्या ऑक्सीजन, इधर लाके जोड़ दो Na2SO4। Sodium sulphide का ऑक्सीकरण हो गया सोडियम सल्फेट में। इस तरह से आप ऑक्सीडेशन करवा सकते हैं। ठीक ऐसे जैसे मैं कार्बन का या आयोडीन का कुछ दो एक धातुओं का भी करवा लेते हैं। देखो plus Cl2 plus H2 plus Cl2 plus H2। तो अधातुओं के लिए मैंने आपको पहले भी बताया है, कार्बन का ऑक्सीकरण हमेशा होता है किसमें, CO2 में। क्लोरीन का अपचयन किसमें होगा, HCl में। ये रिएक्शन हो गई, संतुलित करके लिख लीजिएगा। इसके दो मॉलिक्यूल लीजिए, इसके भी दो मॉलिक्यूल, तो आपके पास में HCl बनेंगे 4। ये रिएक्शन संतुलित हो गई। आयोडीन का भी सेम ही करवा सकते हैं। आयोडीन का ऑक्सीकरण होता है आयोडिक अम्ल में HIO3 plus chlorine का अपचयन किसमें होगा, HCl। Reaction को संतुलित करके लिख लीजिए, आयोडीन की ऑक्सीडेशन रिएक्शन हो गई। तो यह है क्लोरीन की ऑक्सीकरण और अपचयन अभिक्रिया। एक रिएक्शन और बचती है क्लोरीन की जल में। क्लोरीन को जब जल में घोलते हैं तब क्या होता है, क्या होगा, क्लोरीन के हाइड्रोजन के साथ विशेष बंध होता है, तो 2 HCl और यहां से निकल जाएगा नवजात ऑक्सीजन। यह रिएक्शन होती है। नवजात ऑक्सीजन जो होता है ये विरंजक के लिए बढ़िया होता है। विरंजक का गुण होता है नवजात ऑक्सीजन। विरंजक क्या होता है, किसी रंगीन पदार्थ का कलर गायब करना। रंगीन पदार्थ की जब नवजात ऑक्सीजन के साथ रिएक्शन होती है तो वो चेंज होता है रंगहीन में, कलरलेस हो जाता है। ये होती है नवजात ऑक्सीजन, यानी क्लोरीन का जलीय विलयन होता है, इसमें विरंजक का गुण पाया जाता है। ये है क्लोरीन के रासायनिक अभिक्रियाएं। और अब देख लेते हैं क्लोरीन के उपयोग। क्लोरीन के उपयोगों में सबसे महत्वपूर्ण इसका उपयोग है कि इसका उपयोग विषैली गैसों के निर्माण में किया जाता है। क्लोरीन के द्वारा तीन बहुत ही हानिकारक, बहुत ज्यादा विषैली गैसें बनाई जाती हैं। नंबर 1, पहली होती है फोस्जीन। हमने एक पढ़ी थी फॉस्फीन PH3, ये है फोस्जीन COCl2। Number 2, दूसरी एक गैस होती है अश्रु गैस, जो आंसू गैस होती है वो अश्रु गैस, इसको क्लोरोपिक्रीन भी बोलते हैं, CCl3NO2, chloropicrin या अश्रु गैस। और एक होती है मस्टर्ड गैस, इसका फॉर्मूला क्या होता है? सल्फर पर CH2 CH2 Cl, दो group same to same, CH2 CH2 Cl। ये तीन बहुत ही हानिकारक और विषैली गैसें हैं जो बनाने के अंदर क्लोरीन का उपयोग किया जाता है। इसके अलावा क्लोरीन के और देखिए क्या क्या उपयोग होते हैं। क्लोरीन का उपयोग विरंजक के रूप में किया जाता है। अभी आपने पढ़ा कि क्लोरीन में विरंजक का गुण होता है, तो क्लोरीन का उपयोग नंबर 1 विषैली गैस बनाने में, नंबर 2 कागज उद्योग वगैरह होते हैं, कपड़ा उद्योग होता है, इनमें विरंजक के रूप में उपयोग किया जाता है Chlorine gas का। तो ये क्लोरीन का बहुत ही महत्वपूर्ण गुण हो गया। इसके अलावा क्लोरीन का उपयोग गोल्ड और प्लेटिनम, इन दोनों धातुओं के निष्कर्षण में क्लोरीन का उपयोग किया जाता है। गोल्ड और प्लेटिनम जो दो धातुएं हैं, दोनों ही महत्वपूर्ण धातुएं होती हैं, इनके निष्कर्षण में भी क्लोरीन का उपयोग किया जाता है। नंबर 4, जो पेयजल होता है इसको रोगाणु रहित करने में क्लोरीन बहुत ही उपयोगी होता है। पेयजल की सहायता से क्लोरीन की सहायता से पेयजल को रोगाणु रहित किया जा सकता है। और नंबर 5, और अन्य बहुत सारे कार्बनिक यौगिक हैं, अकार्बनिक यौगिक हैं, बहुत सारी औषधियां हैं जो बनाने में क्लोरीन का उपयोग किया जाता है। तो यह है Chlorine gas के कुछ उपयोग। मोस्टली आपको जो पहला उपयोग है उसको विशेष रूप से ध्यान में रखना है कि Chlorine gas क्या काम में आती है। आज के वीडियो में बस इतना ही। वीडियो थोड़ा लेंथी हो गया, इसके लिए माफी चाहूंगा, लेकिन इसी के साथ में अपना क्लोरीन का टॉपिक भी कंप्लीट होता है। जय हिंद।